भगवान बुद्ध ने कूटदंत को बताया, कई ऐसे राजा हुए हैं जिन्होंने अहिंसक यज्ञ किए। कूटदंत आंखें नीचे करके बैठा है, उसके मुंह से एक बात निकली, ऐसी विलक्षण बात तो मैंने आज आपके मुंह से सुनी है। मतलब उसको विश्वास नहीं आ रहा, खाली उसको अब बुद्ध के आगे और तो कुछ बोल नहीं सकता, तो कहता है ऐसी विलक्षण बात मैंने आज आप ही के मुंह से सुनी है। बुद्ध भगवान उसके मन का संदेह भांप गए और निवारण करने के लिए उन्होंने उसको एक बात बताई। अब यहाँ पर ये बात समझना, गुरु ब्रह्मनिष्ठी भी होना चाहिए, गुरु ब्रह्मश्रोत्री भी होना चाहिए। उसकी बात का आशय बुद्ध भगवान समझ गए, भांप गए कि इसके मन में संदेह पड़ा हुआ है। और गुरु का काम है, जब तक किसी के अंदर संदेह है तब तक उससे मेहनत करे, अलग-अलग तरह से मेहनत करे, अलग-अलग तरह से उत्तर दे, ताकि उसके मन का संदेह दूर हो सके। क्योंकि निष्ठी निष्ठा तक ले जा सकता है अगर श्रोत्री भी हो। कई संत ब्रह्मनिष्ठी हैं, ब्रह्मश्रोत्री नहीं होते हैं। ब्रह्मज्ञानी ब्रह्मनिष्ठी भी होता है, ब्रह्मश्रोत्री भी होता है। और ये उसकी क्वालिटी है कि वो निष्ठा करा के उठाता है, समाधान करके उठाता है। क्योंकि अगला अगर आधे में उठ गया तो बात नहीं बनेगी। संशय साथ ले जाए, मन की शंका साथ ले जाए, संदेह रह तो के ना उठे, भले अभ्यास में उसको वक्त लगेगा, लेकिन हमारे यहाँ से समाधान करके उठे। जहाँ समाधानता नहीं, मनन तो हो नहीं पाएगा। गुरु का काम है समाधानता देना। इसीलिए कितने मिसाल आते हैं, जैसे शुकदेव का बहुत कॉमन एग्जाम्पल है कि उन्होंने देखा परीक्षित को भागवत सुनाई और उसकी शंका दूर नहीं हुई, डर दूर नहीं हुआ, परेशानी दूर नहीं हुई, तो उन्होंने छोड़ नहीं दिया उसको। फिर युक्ति की, चांडाल की झोंपड़ी का दृष्टांत बताया, जिससे कि उसके भीतर के अज्ञान का छेदन हो सके और वो निश्चय में आ जाए। हालांकि बहुत आसान था, कह सकते थे ठीक है मेरा काम हो गया, मैंने ज्ञान सुना दिया, मैंने पूरी भागवत सुना दी, अब अगला व्यक्ति धारण करे तो उसकी मर्जी, ना धारण करे उसकी मर्जी, अब इसमें हम क्या कर सकते हैं। चाहते अगर छोड़ सकते थे, लेकिन छोड़ा नहीं है। उन्होंने उसको बिठा के फिर एक दूसरे तरह से जागृत किया। जैसे कैपेबल टीचर होता है, वो एक ही क्वेश्चन का आंसर कई तरह से दे के बच्चों के दिमाग में डालता है कि अच्छा इसको नहीं समझ आ रही ऐसे बताता हूँ, नहीं समझ आ रही ऐसे बताता हूँ। guru के पास भी बहुत युक्तियाँ हैं, कभी ज्ञान से, कभी प्रेम से, कभी कैसे कभी कैसे, पर वो हमारे भीतर इस सच को डालने की कोशिश ज़रूर करता है, छोड़ नहीं देता कि नहीं समझ रहे तो जाएं, नहीं बात सुन रहे तो जाएं, उसकी कोशिश जारी रहती है। आप देखो guru की तरफ से प्रयास कभी कम नहीं होता, रुकता नहीं है। शुकदेव मुनि बैठ नहीं गए कि मेरा काम हो गया। उनको लगा जब तक ये मुक्त नहीं हुआ मुझे बात करनी है। अच्छा, अर्जुन को भगवान ने ज्ञान सुनाया, लास्ट में फिर उससे पूछा क्या तूने मेरा ज्ञान ध्यानपूर्वक सुना? क्योंकि अर्जुन रिस्पॉन्स नहीं दे रहा था। भगवान को लगा बताए तो सही, अब कुछ समझा है नहीं समझा है, मोह दूर हुआ नहीं हुआ, डर गया नहीं गया, वापस जाने की सोच रहा था वो ख्याल मिटा मन से नहीं मिटा।
तो उन्होंने पूछा, क्या तूने मेरा ज्ञान ध्यानपूर्वक सुना? तो तब फिर खुद ही शुरू किया दोबारा से। अठारहवें अध्याय में फिर सारा ज्ञान रिवाइज करा दिया। तो लास्ट में जाके अर्जुन ने अपना निश्चय सुनाया। भगवान की संतुष्टि कहाँ पर हुई? जहाँ अर्जुन ने निश्चय सुनाया, भगवान की संतुष्टि वहाँ पर हुई। जब वो कहता है, आपके इस आध्यात्मिक ज्ञान से मैं निष्ठा में हूँ। भले अष्टावक्र मुनि कितनी मेहनत लगे, पर जब तक राजा जनक अपने स्वरूप का पूरा बोध नहीं करता, कैसे ज्ञान सुनाते जा रहे हैं? अगर कोई संशय उठा उसको नष्ट किया, जीवन मुक्त पुरुष की पूरी लक्षणा समझाई और उसके बाद अनुभव कराया। जब हम किसी बात को समझ जाते हैं, अनुभव भी कर लेते हैं, पर जब तक हम समझ नहीं रहे, हमारी एक अपनी धारणा बनी हुई है, हमारी बुद्धि अपने उस पे अड़ी हुई है। आप देखो, फ्लेक्सिबिलिटी खाली बॉडीली नहीं होती। जो मेंटली फ्लेक्सिबल नहीं होते वो फिजिकली भी फ्लेक्सिबल नहीं हो सकते हैं। अगर अंदर आपने कुछ धारणा की हुई है, किसी किसी का स्वभाव देखो अपनी तरह का होता है, अहंकार वाला, अड़ वाला, आप देखो उसको आप कितना मोड़ना चाहो नहीं मुड़ सकता, उसके अंदर लोच है ही नहीं, फ्लेक्सिबिलिटी है ही नहीं। ज्ञानी का मन मुड़ा हुआ है, उसको बाहर व्यवहार में मुड़ने में भी दिक्कत नहीं आती। फ्लेक्सिबिलिटी है ना अंदर, मन में फ्लेक्सिबिलिटी है, आप सबके अकॉर्डिंग मोड़ लेते हो अपने को, राइट तो राइट, लेफ्ट तो लेफ्ट, मोड़ लेते हो। जो मिलिट्री के सोल्जर होते हैं उनको मेन तो फ्लेक्सिबल बनाया जाता है, उनको बुद्धि नहीं चलानी है, उठ तो उठ, बैठ तो बैठ, खड़ा हो जा तो खड़ा हो जा, थम जा तो थम जा। अंदर वाला इतना फ्लेक्सिबल हो जाता है, तब बाहर से फ्लेक्सिबिलिटी भी आती है। इतना उनको हुक्म में चलना सिखा देते हैं कि जब दुश्मन भी सामने होता है और उनको बोलते हैं हमला, तो वो हमला कर देते हैं। उस टाइम ये विचार नहीं आने पाता कि हम मर जाएंगे। अगर उनके पास अपना मन हो, अपनी सोच हो, कोशिश करेंगे पीठ दिखा के वापस भाग लें। ये रोज के अभ्यास का परिणाम होता है, चला देते हैं उनको ऐसे। तो एक फ्लेक्सिबिलिटी होनी चाहिए। जब हम अपनी धारणाएं रख के बैठे हैं तो हम कुछ कैच नहीं कर सकते। guru को सारी मेहनत लगती है हमारी धारणाएं तोड़ने में, जो हम संसार से धारणाएं लेकर के आए। अब जेंट्स लोग धारणाएं ले आते हैं, लड़के होते हैं ना छोटे, बचपन से ही सिर चढ़ा दिए जाते हैं, अपनी ईगो, अपनी मैं, मैं घर का काम क्यों करूं, ये काम करना मेरा काम नहीं है, ऑर्डर करना, मारपीट करना, बुद्धि वैसी जटिल हो गई, धारणा बन गई एक। धारणाएं, मैं लड़का हूं तो मैं ये करूंगा, ये नहीं करूंगा, ये सुनूंगा, ये नहीं सुनूंगा, मैं कोई लड़की थोड़ी हूं सुन के चुप बैठ जाऊं। धारणाएं हैं। अब इन धारणाओं को guru को बदलना पड़ता है। कैसे बदले? फिर वो ज्ञान द्वारा बदलता है। अभी यहां पर कूटदंत की धारणा है। क्या धारणा है? ये जो हिंसा प्रकृति वाले यज्ञ हैं, इनसे कल्याण होता है। राजा महाराजा ये यज्ञ करते हैं, देवताओं को इनका भाग मिलता है, राज्य में सुख समृद्धि आती है। बुद्ध भगवान तरह तरह से उसको समाधान देने की कोशिश कर रहे हैं कि इसकी धारणा में बदलाव आए। बुद्ध को कुछ नहीं लेना, जो करना है करे जाके, लेकिन बुद्ध सच का मार्ग दिखा रहे हैं। उनकी जो कोशिश चल रही है वो उसकी धारणा बदलने की चल रही है कि उसकी धारणा में परिवर्तन कैसे आए, वो कैसे चेंज होवे, वो कैसे बदली होवे। धारणा बदल जाएगी तो काम बन जाएगा, पर जब तक वो अपनी धारणा लेके बैठा है उसके कर्म भी तो ठीक नहीं हो सकते। किसी का कर्म कैसे ठीक कराया जाए? अब अगला व्यक्ति अधर्म को धर्म मान रहा है, जब तक धर्म अधर्म का भेद नहीं समझेगा वो अपने कर्म कंटिन्यू रखेगा, क्योंकि वो ये मान रहा है कि अधर्म ही धर्म है। क्रोधी व्यक्ति जब तक ये मान रहा है क्रोधी उसका धर्म है, तब तक वो क्रोध से क्यों हटेगा? उसकी धारणा तोड़वानी पड़ेगी ना कि क्रोध अज्ञान का परिणाम है, क्रोध इच्छा का परिणाम है, क्रोध किसी समस्या का हल नहीं है।
क्या होता है, पूरा जो हम SATSANG सुनते हैं, guru हमारी धारणाएं तो बदलवाता है और थोड़े कुछ है। छोटे होते बच्चे को एक धारणा है, खेलने में मज़ा है। अब बड़े होते तक उसकी धारणा बदलते हैं माँ बाप, टीचर्स मेहनत करके कि पढ़ोगे लिखोगे तो बनोगे नवाब। धारणा बदली जाती है ना। तब नाइन टेंथ तक आते आते बच्चा इतना मैच्योर हो जाता है कि कहे बिना पढ़ता है वो। धारणा बदल गई। छोटेपन में मार के बिठाओ तो भी नहीं टिकता, फिर इधर देखेगा उधर देखेगा, भाग जाएगा। बड़े होके माँ दूध भी पास रख गई उसको घंटे बाद, अरे तूने दूध ही नहीं पिया। हाँ मम्मी मेरे को ध्यान ही नहीं रहा। धारणा बदल गई। धारणा बदलने से उसके अपनी कर्म में एकाग्रता हो गई। एकाग्रता में उसको आनंद समझ आ गया, अपना लक्ष्य समझ आ गया। तो ब्रह्म श्रोत्री guru जो ब्रह्मनिष्ठी भी है, उसका धर्म है ज्ञान को इस तरह से समझाना कि हमारी धारणाएं बदलें। ये भी एक धारणा है, मैं जीव हूं, guru बदली करवाता है। ये धारणा है। कभी ये अहंकार श्रेष्ठता का, कभी अहंकार निम्नता का, पर है दोनों अहंकार। DADA BHAGWAN से बोला उस स्त्री ने कि मेरा तो पति भी नहीं, बेटा भी नहीं, घर भी नहीं, पैसा भी नहीं, मैं पढ़ी लिखी भी नहीं, मैं अभिमान किस चीज़ का करूंगी? दादा बोलते हैं मैं तो है, यही अहंकार है। विशेषण तुम कोई भी जोड़ते जाओ। अब ये जीव भाव धारणा है, बचपन से पक्की है, धारण कर रखा है, मैं शरीर हूं। guru धारणा बदलवाता है। जैसे ही धारणा बदलती है, आपकी दृष्टि, आपकी सृष्टि, आपके कर्म, आपके स्वभाव, हर चीज में चेंज आता है धारणा बदलने से। जैसे ही मानना शुरू करते हो अपने को सन ऑफ गॉड, बदली। रावण ने क्या बताया? जैसे ही मैं अपने को राम कहता हूं क्या होता है? राम की लक्षणा आ जाती है। राम को याद करते ही मेरी काम वृत्ति चली जाती है। क्या हुआ ये? रावण धारणा बदलता है। जब वो ये धारणा करता है मैं रावण, मैं वेदों का ज्ञाता, मैं त्रिलोक विजयी, मैंने इस इस देवता को वश किया, मेरे जैसा महाबली कोई नहीं, सारी मैं आते ही पूरा असुर तैयार हो जाता है।
असुर कोई जात से थोड़ी है। आसुरी लक्षण आते ही व्यक्ति असुर कहलाता है। अब सड़क पे आप किसी को गाली दे आते हो, कोई लड़का बदतमीजी कर रहा है, कुछ कर रहा है, तो जात से थोड़ी है, पर आप उसकी नीची हरकतें देख के कहते हो नीच कहीं का, चाहे वो ब्राह्मण कुल में पैदा हुआ हो, पर आप नीच का खिताब दिए आए उसको। क्यों? जो धारणा कर ली वो लक्षणा से व्यक्ति का नाम पड़ गया। अब वो आसुरी गुण धारण करता है रावण, तो राक्षस कहला रहा है, राक्षसी प्रकृति आ गई। धारणा बदली, राम का ध्यान करता है। अब मंदोदरी कहती है राम बन के चले जाओ, सीता तुम्हें अपना लेगी। बोला राम का ध्यान करते ही सीता को पाने का तो मन ही नहीं करता, सीता अलग ही नहीं रह जाती मेरे से। जहां राम तहां काम नहीं, जहां काम नहीं राम। तुलसी दोनों कब रहे रवि रजनी एक धाम। धारणा खत्म कर दी। राम की धारणा होती ही राम के लक्षण आ गए। तो क्या काम होता है गुरु का? हमारी धारणा में परिवर्तन लाना। अब देखा बुद्ध भगवान ने कि समझ भी रहा है लेकिन नहीं समझ रहा। धारणा टूटी तो है पर पूरी नहीं टूटी है, क्योंकि अगर हम अपने अंदर एक बात सोचें, किसी बात को हम समझ जाएं, तो इस बात से वास्ता जरा कम ही रह जाता है किसी ने किया या नहीं किया। लेकिन वो अभी चक्कर में है कि क्या कोई राजा ऐसा भी हुआ। अब बुद्ध भगवान को लगा चलो इसको एक एग्जाम्पल दे देते हैं। What one man has done man can always do. ये तरीका ही चल गया आजकल पढ़ाई का। क्या आप प्रैक्टिकली चीज़ों को दिखा के सोचते हो कि चलो बच्चे को अच्छी तरह समझ आ जाए, जल्दी समझ आ जाए। ऐसा ही होता है। पहले हम लोग जब स्कूल में एक्सरसाइज करते थे तो पीटी वाला मास्टर नहीं करता था, एक बच्चे को खड़ा कर देता था सामने। आजकल जहाँ जाते हो जिम में कहीं भी मास्टर साथ करता है, क्यों? उसको देख के हम परफेक्टली कर लेंगे, बच्चा गड़बड़ कर सकता है, मास्टर को देख के कर लेंगे। और जब एक कर पाता है तो लगता है हम भी कर लेंगे। एग्जाम्पल भी देते हो, आप पढ़ाते हो स्कूल में, देखो इस बच्चे के कितने अच्छे नंबर आए, योगा वाला कहेगा देखो इस बच्चे के शरीर में कितनी फ्लेक्सिबिलिटी है, देखो इसने कैसे मोड़ा अपने को, तुम भी कर सकते हो। यही बात है। अब बुद्ध को लगा कि ठीक है, अगर इसको लग रहा है तो इसको एक एग्जाम्पल दे देते हैं, भाई ऐसा शासक भी हुआ, ये भी शासक है ना, तो चलो इसको एक राजा का मिसाल दे के बताते हैं कि अहिंसक यज्ञ भी करके कौन राजा अपने राज्य में सुख समृद्धि ला पाया। हो सकता है जब थोड़ा सा कुछ हम अपने ढर्रे से विपरीत जाते हैं, कभी-कभी एग्जाम्पल्स की ज़रूरत पड़ जाती है। सामने एक एग्जाम्पल होता है तो लगता है शायद हमको मोटिवेट कर रहा है। सामने एक एग्जाम्पल होता है तो लगता है अगर ये कर सका है हम भी शायद कर जाएंगे। एक भावना बनती है ना। तो एक इंस्पिरेशन देने के लिए, अब हिस्ट्री पढ़ाते हैं स्कूल में, इंग्लिश की हिंदी की किताबों में कहानियाँ होती हैं। क्या है ये सारा? मोटिवेशन ही तो है। और उसके बाद जो क्वेश्चंस बनाए जाते हैं, चाहे टीचर पूछे चाहे चैप्टर के एंड में क्वेश्चंस होते हैं, उन चैप्टर्स का एम क्या होता है? बच्चा कितना मोटिवेट हुआ, उसने क्या ग्रास्प किया इसमें से, यही है ना। हिस्ट्री पढ़ाने की कोई सेंस ही नहीं है। क्यों पढ़ाते हैं? इसलिए कि जो पहले वाले हो गए उनकी गलतियां क्या थीं और उनके गुण क्या थे, हमारे पल्ले पड़ जाएं। मोटिवेशन ही तो है। SATSANG में दृष्टांत बड़ा सहारा लिया जाता है, दृष्टांतों का बड़ा सहारा लिया जाता है, अवतारों की जीवनियों का, छोटे-छोटे जो हादसे हुए उनका, guru के जीवन की बातें बताई जाती हैं। किस लिए? ऐड नहीं है ये सब, इंस्पिरेशनल है ये सब, सब इंस्पिरेशनल है ना। उनके सामने कारण आया, उन्होंने भाई क्रोध नहीं किया। उनके सामने कारण आया, भाई उन्होंने प्यार किया। उनके सामने कारण आया, वो मुड़ गए। और मैक्सिमम नंबर ऑफ टाइम्स देखो अभ्यास में ये चीज़ें काम बड़ी आती हैं। कारण आता है ना, अचानक स्ट्राइक हो जाता है। ये बात सुनी ना दादाजी ने ऐसा किया, ये बात सुनी ना गुरुजी ने ऐसा किया। आप अपने को जल्दी मोड़ पाते हो।
जल्दी आपको एक प्रेरणा आ जाती है कि हाँ, जैसा guru ने किया मुझे वैसा करना है, क्योंकि जो उन्होंने किया वो ज्ञान के अकॉर्डिंग होगा, कंफर्टेबली हो जाता है। तो बुद्ध को लगा चलो इसको एक मिसाल देते हैं। अब उन्होंने बताया कि जो अहिंसक यज्ञ किया जिसने, वो सिंध देश का राजा था। उसने अपने बाहुबल से बड़े सारे द्वीप जीते। कह लो युद्ध में अजय था। अजय माना जिसको जीता ना जा सके, इसीलिए उसका नाम पड़ा विजेता। दुनिया में मशहूर हो गया कि ये विजेता है, क्योंकि एक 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 करके कई देश जीतता चला गया। अब उसको मिला चक्रवर्ती पद। चक्रवर्ती राजा होते हैं ना, जो कई देशों का एक ही राजा, जो सिकंदर बनना चाहता था, इसको पद मिल गया, वो चक्रवर्ती पद। बड़ा खुश। लेकिन एक दिन उसको अंदर कुछ विचार चला। सारी अपने दरबार के जितने दरबारी थे, मंत्री वगैरह, सबको बुलवाया। बोला मैं आप सबसे कुछ सलाह करना चाहता हूं। मेरे मन में एक विचार आ रहा है, मैंने बहुत देश जीते, सांसारिक सुख भोगों से मैंने अपना घर भी भर लिया, प्रचंड सेना है मेरे पास, कोई दुश्मन मेरी तरफ आंख उठा के देख भी नहीं सकता, हीरे माणिक मोती निर्दोष एकदम, वो मेरे खजाने में भरे पड़े हैं। निर्दोष होते हैं जो साबुत होते हैं, कईयों में हल्का क्रैक होता है, कईयों में कुछ पॉलिश की दिक्कत होती है, वो दोष वाले माने जाते हैं, सस्ते मिलते हैं। बोला हीरे माणिक निर्दोष मेरे पास ढेरों हो गए हैं, लेकिन मेरे मन में एक कसक है, एक परेशानी है कि मैं अपनी प्रजा की रक्षा नहीं कर पा रहा हूं, मैं अपनी प्रजा के भय को दूर नहीं कर पा रहा हूं।
जो मेरे राज्य में डाकू हैं, चोर हैं, बटमार हैं, कई इस तरह के उत्पाती लोग, गलत कर्म करने वाले लोग, वो प्रजा को कष्ट दे रहे हैं, उन्हें तकलीफ पहुंचा रहे हैं। मुझे ऐसा लग रहा है मैं व्यर्थ का राजा हूं। फिर तो मैं अपनी प्रजा के लिए अमंगल की जड़ हुआ ना। जब मैं अपनी प्रजा को सुख नहीं दे पा रहा तो मैं किस काम का हुआ। अब देखो एक सही राजा की पहचान कि निज स्वार्थ में ना जिए, उसको ये भी ध्यान होना चाहिए कि राजा का उत्तरदायित्व क्या है। अगर सबके सुख के लिए नहीं सोचता तो राजा बेकार। राजा वो जो प्रजा के हित, प्रजा के सुख के लिए जरूर विचार करे। अब वो कहने लगा कि हमारे राज्य में चोर हैं, तस्कर हैं, हत्यारे हैं, व्यभिचारी हैं, उत्पाती डाकू हैं, जो सबके जीवन का घात कर रहे हैं, तकलीफ पहुंचा रहे हैं सबको। वो दुष्ट समाप्त नहीं हो रहे जो प्रजा को सताते हैं। भय से प्रजा सुख की नींद नहीं करती, साधुजन अपने को सुरक्षित महसूस नहीं करते। आप सबको मैंने इसलिए बताया, बुलाया है कि आप सब बताएं इस संकट से उबरने का क्या उपाय है। मैं क्या उपाय करूं मेरी प्रजा निर्भय हो जाए, सबके अंदर का डर चला जाए। राजा होने के नाते क्या उपाय करूं मैं? कहीं पर भी आपको अगर कोई ऐसा औहदा मिलता है, आपकी ये धारणा होनी चाहिए सबके सुख के लिए, सबके कलेश मुक्त, भय मुक्त होने के लिए। समझो आज आप एक सत्संगी संभालते हो, कुछ लोगों को सुना रहे हो, आपको देखना चाहिए हर एक खुश है, सबके अंदर का अज्ञान निवृत्त हो रहा है, सबको ज्ञान समझ में आ रहा है, सब जागृत पुरुष हैं। ध्यान देना पड़ेगा। कितने लोग आपसे भय खाते हैं, कितने लोग guru से भय खाते हैं, उन सबको निर्भय बनाना, अपने प्रति भी भय खत्म करवाओ, क्योंकि तुमसे वो लोग भयभीत हैं, मना तुम शासन कर रहे हैं उन पे। तुमसे भयभीत होते हैं लोग, तुम्हारे प्यार में कमी है। प्यार होवे ना, डर नहीं होवे। हमारा तो मोटिव ही यही है, किसी को गॉड फियरिंग नहीं, गॉड लविंग बनाना है। फिर अगले guru से क्यों डरते हैं, guru के नज़दीक क्यों नहीं है, ये आपका उत्तरदायित्व है, आपकी जिम्मेदारी है। अगलों की guru से पूरी बातचीत हो, लेन देन हो, पूरी तरह guru से वो फ्री हों, जुड़े हों। ये सब जो आपको जगह मिली है, वहाँ बैठ के आपको विचार करना चाहिए। ये नहीं मैं तो खुश हूँ, मेरे को दो चार मिल गए जो मेरे आगे पीछे घूमते रहते हैं, बस ठीक हैं, वो तो बस मुझे ही पसंद करते हैं। आपका ट्रैक गलत है। एक तो समदृष्टि, समभाव, सबके लिए प्यार, साथ साथ सोचो सबकी पूरी समाधानता हो, सब अपनी परिस्थितियों में ज्ञान को समझ के खुश हों, सबका guru से पूरा पूरा लिंक बने, उनका अपना पर्सनल लिंक करवाओ guru से, उनके अंदर का डर खत्म करो, उनके अंदर प्यार प्रकट करो। प्रजा सुखी तो तुम सुखी। अगर तुम्हारी प्रजा में कोई भी परेशान है, अशांत है, तो तुम्हें उपाय करना चाहिए कि कैसे अगले की तकलीफ दूर की जाए। हाँ, कई लोग अपने पर कृपा नहीं करते, उनकी परवाह नहीं। और जब कोई अपनी कृपा नहीं करेगा तो आप भी क्या कर लोगे। पर आपकी तरफ से जोर पूरा लगना चाहिए। ये नहीं कि आप सोचो चलो ठीक है ना, कुछ तो सुन ही रहे हैं, अरे ठीक है ना, guru से नहीं मेरे से तो जुड़ा ही पड़ा है ना, ठीक है लोगों को डर भी होना ही चाहिए। ये सोच बड़ी गलत है।
जिस भी राजा की प्रजा के प्रति कुछ इस तरह की सोच होती है, वो राजा कभी कामयाब नहीं होता। अंदर के भावों की शुद्धि चाहिए, दिखावा नहीं। ब्रह्मज्ञानी के अंदर दिखावा नहीं है, वो सिर्फ दिखावे के लिए काम नहीं करता है। निष्कामता उसके भीतर का स्वभाव बन जाती है, करुणा उसका स्वभाव बन जाता है, प्रेम उसका स्वभाव बन जाता है। फिर दादाजी की बात याद करो, मैं प्रेम करने के सिवाय रह नहीं सकता हूं, इसलिए प्रेम करता हूं। प्रेम स्वभाव बन गया उनका। सूरज रोशनी नहीं देगा तो क्या अंधेरा देगा? ज्ञानी का स्वभाव प्रेम, करुणा, वो नहीं रह सकता प्रेम करने के सिवाय। वो झूठा तुमसे नाराज भी हो जाए ना, तो भी तुम्हें पता होता है अंदर से नाराज नहीं। इतना उनका प्रेम का स्वभाव बन जाता है। तो ऐसा ही स्वभाव होना चाहिए। SATSANG में बोलने के लिए प्रेम नहीं है कि कथा कर दी हमने प्रेम की। अब कई लोग guru भक्ति पे भी कथा कर लेते हैं, guru की बात भी कर लेते हैं, guru में मन होना चाहिए ये, पर अपने आप से पूछ के देखो तेरे जीवन में guru भक्ति कितनी। अपने आप से पूछ के देखो guru की महिमा करवा रहे हो या इनडायरेक्टली उनको अपने में अटका रहे हो, ऐसी बातें करके भी। बहुत होशियारी है, क्योंकि तो बुद्धि की होशियारी नहीं, सिर्फ ज़बानी ज्ञान नहीं, पर ये चीज़ें हमारे स्वभाव में आ जानी चाहिए। वो बचपन में स्कूल में भी सिखाते थे, सर्वे भवन्तु सुखिना सर्वे संतु निरामया, बोलते थे नहीं बोलते थे? क्या भावना है? उधर आर्य समाज में यज्ञ रूप प्रभु हमारे भाव उज्जवल कीजिए, छोड़ देवें छल कपट को मानसिक बल दीजिए। उसमें भी आता है ना सारा कि हम सबके हित के लिए जिएं, सबको प्यार करने के लिए जिएं, सबकी भलाई के लिए सोचें, गलत विचार हमारे पास ना आए। पहली लाइन बोली, यज्ञ रूप प्रभु हमारे भाव उज्जवल कीजिए। वहां वो लकड़ी जला के यज्ञ करते हैं। ये क्या है? ज्ञान यज्ञ। SATSANG भी यज्ञ है एक। रोज इस संकल्प से बैठो, यज्ञ रूप प्रभु हमारे भाव उज्जवल कीजिए, हमारे भावों को उज्जवल बनाओ। और उज्जवल भाव कौन सा होता है? निष्कामी का भाव सबसे उज्जवल है।
जहां सकामता आई वहां एक एक करके सारे भाव बिगड़ते जाएंगे। लोभ आ गया, लालच आ गया, सुख बुद्धि आ गई, भाव बिगड़ते जाएंगे। लेकिन भाव उज्जवल कैसे होते हैं? निष्कामी के भाव उज्जवल हैं। जो सबका सुख सोचता है उसके भाव उज्जवल हैं। जो सर्व के हित के लिए जीता है उसके भाव उज्जवल हैं। तो ये बात ध्यान रखना, हमारे भाव उज्जवल होने चाहिए। राजा के भाव उज्जवल हैं, इसीलिए वो मंत्रियों को बुला के बात कर रहा है कि मुझे बताओ मैं कैसे करूं। हम लोगों के पास कभी कोई केस अड़ जाता था ना, भगवान से सलाह करते थे, भगवान अभी फलाने का कैसे करें, खुश नहीं हो पा रहा है, दुख नहीं भूल पा रहा है, परेशानी है उसके मन में। तो कभी तो वो बताते थे, अच्छा ऐसे बात करो, ऐसे प्यार करो, साथ दो। कभी बोलते थे यहाँ भेज दो, फिर अगले को भेज दिया। फिर वो खूब प्यार करते थे, साथ देते थे, खिला के अगले को भेज देते थे। तो ध्यान रखना है इन बातों का भी। जिसको ज्ञान सुनाओ उसका आचार विहार सब ध्यान रखो, देखो उसका गुरु से लिंक हो रहा है कि नहीं हो रहा है पूरा, उसको जोड़ो, नहीं तो तुम उसके दोषी हो कि अगला विश्वास करके बैठा और तुमने उसको अपने में अटका के सत्यानाशी कर दी। ज्ञान चारों तरफ का बताओ, सबके लिए निष्काम भाव रखो। हमने इनको इनके पैरों पे खड़ा करना है, हमने बस इनकी मदद करनी है दादाजी की तरह कि इनको अपने अंदर का छिपा हुआ खजाना मिल जाए। हमारी भावनाएं इतनी उज्जवल होनी चाहिए। किसी से भी मेहनत करो, पर्सनल इंटरेस्ट नहीं। ये भी मत गिनना कि मेरी गिनती बढ़ जाएगी, मेरे लोग बढ़ जाएंगे, मेरा एरिया बढ़ जाएगा। गलती मत करना ऐसी। उज्जवल भाव से चलना हमेशा। भले एक बने अर्जुन की तरह, कोई दिक्कत नहीं। मूर्खों की भीड़ का भी क्या करोगे, जिनको ज्ञान समझ ही ना आए। समझो दस हजार लोग इकट्ठे कर लो, SATSANG कितने लोग समझ रहे हैं, बाकी लोग खाली ऊपरी ऊपरी बातें हवा में कर रहे हैं, ऊपरी ऊपरी प्यार दिखा रहे हैं, आत्मनिष्ठा में खड़े नहीं हैं, जीवन में परिवर्तन नहीं है, हालत आने पर हड़बड़ाहट है उनके अंदर। यूज़ क्या उसका? कोई यूज़ नहीं। गिनती मत बढ़ाना। किसी की महानता पब्लिक की गिनती पे डिपेंड नहीं करती। फिर तो सबसे ज़्यादा कम महान कृष्ण जी हैं जिन्होंने एक को ज्ञान सुनाया है।
तुम्हारी सरकार भी कहती है शेर का बच्चा एक ही अच्छा, भले एक को बनाओ पर ऐसा बनाओ कि वो तृप्त होवे, सारे पेपरों में पास होवे। अब कईयों के पास आ जाते हैं कई नज़दीक, अब तुम्हारे ज्ञान में भी ठीक, तुम्हारी सेवा में भी ठीक, तुम्हारे प्यार में भी ठीक, पर guru के इम्तिहान में तो जीरो नंबर है उसका, ना वो guru के नज़दीक, ना वो guru से जुड़ा हुआ, ना उसका guru से कोई लेन देन, तो मेन एग्ज़ाम में फेल है। तो कोई गेम्स का भी पास कर गया, म्यूज़िक भी पास कर गया, ड्राइंग भी पास कर गया, पढ़ाई वाले में जीरो है, तो क्लास थोड़ी अगली मिलेगी, तो उसमें भी तुम अगले के दोषी हो गए। तो ध्यान रखना, उज्जवल भाव से, शुद्ध भाव से, जैसे माली ने फूल खिलाए मालिक को अर्पण किए, ऐसे फूल खिलाओ लेकिन मालिक को अर्पण करते जाओ। जो फूल तेरे पास रहा उसका दोष तेरे को आएगा और तेरे भी जन्म मरण का कारण बनेगा। इसीलिए रखनी है सावधानी। तो जैसे राजा के भाव उज्जवल हैं, बात ये समझो, बात बड़ी शॉर्ट में खत्म हो सकती है, लेकिन बातें जो बीच में समझने वाली हैं वो ज़रूर समझनी है, क्योंकि वो धारणाएं बदलने के सिवाय यज्ञ सर्वोत्तम नहीं होगा। जो यज्ञ तुम कर रहे हो ये सर्वोत्तम यज्ञ तब है। अब भले तुम विश्व विजयी हो जाओ, पर अगर अपने इर्द गिर्द अराजकता है, भले तुम लेक्चर कर आओ पर अपने मन इंद्रियों पर जीत नहीं है, अपनी काया नगरी में विषमता हो, बाहर तुम चक्रवर्ती राजा हो तो भी तो बेकार है। अपने मन से राग द्वेष नहीं गए, छोटा बड़ा नहीं गया, निंदा प्रशंसा करने की बीमारी अभी तक है, जहां मौका लगता है मुंह निंदा करनी शुरू कर देता है। कोई तुम्हारे जैसा ही कार्य कर रहा है, तुम्हारा guru भाई है, ना भी हो guru भाई, किसी और guru का बच्चा हो, निंदा क्यों? निंदा का क्या काम? तुम गुरुमुख है, गुरुमुख का आदर करना जानो। जहां मौका लगा झटपट मुंह से निंदा निकलती है। तो जब अपने राज्य में दोष, बाहर चक्रवर्ती राजा भी हो जाओ, भाई मैंने ना दस एरियाज में SATSANG बना लिया, करोगे क्या? तुम्हारा अपना मन तो शुद्ध ही नहीं है। तुम चार लोगों के बीच रह के कर्म बोलते नहीं हो पर गिनते हो, सड़ते हो, कुड़ते हो, अंदर इमेज बनती है, कोई प्यार वाला, किसी से नफरत, किसी को देखना भी नहीं चाहते हो, किसी से दूर होना चाहते हो, आगे जाके दरारें खाइयाँ ये बन जाएंगी।
तुम्हें कौन सी मंजिल मिली ये सब करके? विचार करो। राजा ठीक कह रहा है, बाहर इतना कुछ जीत आया, अपने राज्य में परेशानी है। अब जब अपने तन मन में खलबली मची हुई है, बाहर कितनों को भी ज्ञान सुनाया, फायदा क्या? तुम्हें तो असर होता है, तुम्हें दुख भी लग रहा है, ईर्ष्या भी हो रही है, जलन भी हो रही है, कुड़न भी हो रही है, किसी की प्रशंसा सहन नहीं कर पाते हो, खिंचते हो, चिढ़ते हो, निंदा चुगली करते हो, किसी को नीचा दिखाने की कोशिश करते हो। तो पहले तो तुम्हें अपना राज्य संभालने की जरूरत है। बेड़ा पान लुड़ीड़ी है हथ भी अनखे, खाली दूसरों को हाथ देने में लगे हो, अपना बेड़ा डूबता जा रहा है, अपनी उम्र खत्म होती जा रही है, अपने अंदर ये संसार, उधर लोगों की माया बढ़ती है तो यहाँ भी बढ़ती है, याद रखना, यहाँ भी बढ़ती है माया, यहाँ भी मन में ये स्वभाव पनपते हैं, तो सतर्क तो यहाँ पर भी रहना पड़ेगा। अब एक मंत्री उठ खड़ा हुआ, कई ज्यादा सियाने होते हैं, फटाफट उठ गया, बोला राजा जी मैं आपको उपाय बताता हूं, बड़ी अनमोल मंत्रणा देता हूं मैं आपको, आप अगर मेरा कहना मान के उपाय करोगे ना, बस आप देखना आपका भी कल्याण, प्रजा का भी कल्याण। आप एक शुभ कार्य करो, सर्वमेध यज्ञ करो, और इस यज्ञ में क्या होगा, जब आप सर्वमेध यज्ञ करोगे पाप और ताप नाश हो जाएंगे, आपको जीते जी यश और नाम मिलेगा, यहाँ तक कि दिवंगत होने के बाद भी आप स्वर्ग का सुख भोगोगे। इस यज्ञ में करना क्या है? जितने जल थल और नभाचारी जीव हैं, जल में रहने वाले, पृथ्वी पे रहने वाले और आकाश में विचरण करने वाले जितने भी जीव हैं, यज्ञ कुंड में इनको हवन करो। इन सब का एक एक लेके जीव हर जाति का, उनको बलि दे दो हवन कुंड में। देवता बलि पाके हो जाएंगे प्रसन्न, तो क्या करेंगे? हमारी प्रजा को सद्बुद्धि देंगे, कलेश कटेंगे, अपराध घटेंगे, साधु जन सुखी हो जाएंगे देवताओं की कृपा से। ये मेरी मंत्रणा है।
अब सुना सबने, पूरा मंत्री परिषद, मेजॉरिटी कंसिस्ट ऑफ फूल्स, दादाजी का वचन है, पूरा मंत्री परिषद समर्थन कर उठा, हाँ बिल्कुल ठीक बात, यही यज्ञ करो, सारे पशु पक्षियों की आहुति दे दो, देवताओं को बलि चढ़ाओ, देवता सारे राज्य को सद्बुद्धि देंगे, कलेश खत्म हो जाएंगे, सुख समृद्धि आ जाएगी, हम सारे एग्रीड। राजा ने देखा प्रधानमंत्री की तरफ, प्रधानमंत्री जो था वो चुप बैठा था, उसने समर्थन नहीं किया। एक बात ध्यान रखना, अपना विवेक अपनी बुद्धि होनी चाहिए। मूर्खों की तरह किसी के पीछे चलने वाला भी गिरता है। हेल्पिंग हैंड सब एक दूसरे के हो सकते हैं, लेकिन फिर भी अपने दिमाग का इस्तेमाल करना चाहिए। कई बार हम इतने डिपेंडेंट हो जाते हैं दूसरों पर, मेरी गलती भी तुम बताओ, मुझे अपने को कैसे बनाना है ये भी तुम बताओ, तुमने ठीक कह दिया तो मैं ठीक हूँ, तुमने मुझे गलत कह दिया तो मैं गलत हूँ। ऐसा व्यक्ति तरक्की नहीं कर सकता, चापलूस तैयार हो जाएगा, क्योंकि जिससे उसको ऐसा स्वार्थ है वो सारा दिन बटरिंग करना चाहेगा। अगला गिरे ना गिरे तुम चढ़ नहीं सकते। मेन बात, अपनी बुद्धि हमारे पास होनी चाहिए, हमें अपने पैरों पे खड़े होना है, अपने अकल से काम लेना है। कोई तुम्हें पॉइंट आउट भी कर दे तुम गलत हो, एक बार अंतर्मुख होके विचारो, गलत हो तो से thank you, और नहीं हो गलत तो परेशान होने की ज़रूरत भी नहीं है। वो अगले का नज़रिया है, तुम्हारा अपना कॉन्शियस भी तो कोई चीज़ है। ये भी चीज़ समझना, जो कलाएं guru एक के जीवन में खिला सकता है सबके जीवन में खिला सकता है, लेकिन तुम लोग क्या करते हो, डिपेंडेंट होके चलना शुरू कर देते हो, उसमें कभी भी कुछ हासिल नहीं होगा। अपने दिमाग के घोड़े दौड़ाने सीखो। भगवान ने बुद्धि दी किस लिए? ऐसे का ऐसे पैक्ड पीस वापस ले जाओगे, बिकने वाला है कहीं पर, अगले जन्म में दोबारा ले। ओवर हर चीज गलत है, लेकिन पता तो होना चाहिए, guru ने भी विवेक जगाया है, तुम्हें मालूम भी तो होना चाहिए सही क्या गलत क्या। तभी देखो कोई बात होती है ना, हम कहते हैं अगले से बात करो, सामने जाके उससे बात करो, वो अपना व्यू बताएगा, तुम उसको अपना व्यू बताना, या वो सीख जाएगा या तुम सीख जाओगे, एक जना तो सीखेगा। भाई अगला गलत होगा तो वो सीख जाएगा, तुम गलत होगे तुम सीख जाओगे।
तरीका ही यही है। लेकिन किसी ने कह दिया तो बस हम उसके पीछे हो लिए। चार दिन किसी ने गाइड कर दिया, उसको एग्जामिनर ही बना दोगे। अब आप मेरे को जांच रहे हो ना, आप मेरे को देख रहे हो ना, मेरी गलती हो ना मुझे बता देना। अगला अपने से मन निकाल के तुम्हारे में रख ले, guru से भी मन निकाल ले, अपने से भी निकाल ले। उसकी वृत्ति कहाँ जाएगी सारा दिन द्वैत में। अपने अपने ठेकेदार खुद बनो, अपनी अपनी जांच खुद करो। तुम्हें अपने हर कर्म का पता होना चाहिए, तुम्हें अपने हर विचार पे विचार होना चाहिए। SATSANG सुना है नहीं सुना है? तो प्रधानमंत्री जो है वो चापलूस टाइप नहीं है, उसने अपना विचार प्रकट किया। ये बाकी सारे थे चापलूस टाइप कि राजा को इस मंत्री की बात पसंद आ गई है, और बुद्धि भी उतनी होगी, दरबारियों की बुद्धि कहाँ होती थी, सबने समर्थन दे दिया। राजा ने देखा प्रधानमंत्री की तरफ, वो बैठा हुआ है चुपचाप और सोच रहा है। अब वो उठ खड़ा हुआ, कहने लगा ये जो उपाय इसने बताया है एक कौड़ी का भी नहीं है, ये मंत्रणा अनमोल नहीं है, इस मंत्रणा की कीमत तो दो कौड़ी भी नहीं है। बेकार बात एकदम। कैसे? कहते बहुत से जीवों की हत्या करने से उत्पात खत्म हो जाएगा या उत्पात हम करेंगे? उत्पात तो हम मचाएंगे ना भाई, जब हम पकड़ने भागेंगे, शिकार करने भागेंगे, जल में वो डाल डाल के जाल जीव निकालेंगे, ऊपर पंछियों को पकड़ पकड़ के पिंजरे में बंद करेंगे, मारेंगे, हत्याएं करेंगे, उत्पात खत्म होगा या एक नया उत्पात शुरू होगा? पहली बात। और अजीब बात यह है, नए पाप करने से पुराने पाप खत्म हो जाएंगे। ये कैसी सोच है? हम पुराने पाप खत्म करने की सोच रहे हैं और नए पाप करके हम कह रहे हैं पुराने पाप खत्म होंगे। किसी को संताप दे के हमारा संताप कट जाएगा? कैसे कटेगा? बुरे बुरे कर्म करके अच्छी बुद्धि जागृत हो जाएगी। भाई हम प्रजा वाले मिलके बुरे कर्म करते हैं, राजा का साथ तो देंगे ना कुछ लोग, तो बुरे कर्म करने से अच्छी बुद्धि जागृत हो जाएगी। कहते हैं मुझे ये बताओ, चींटी हाथी पैदा कर सकती है क्या? आप लोग जो करने की सोच रहे हो वो तो ये है कि आप सोच रहे हो चींटी हाथी पैदा कर देगी, कीकर आम के फल देने लगेगा, कीचड़ से कीचड़ धुल जाएगी।
नीम निचोड़ के शहद किसको मिला है आज तक? सारी बातें उथली हो गई ना। कहने लगा राजा को, आप पृथ्वी के मुकुट हो, चक्रवर्ती राजा हो, महिमावान हो, आपके द्वारा शुभ कार्य होना चाहिए जो देखने में भी शुभ लगे। ये एक इंपॉर्टेंट फैक्टर है। मंशा अच्छी, कर्म गलत करने जा रहा था। कई लोग बोलते हैं इंटेंशन अच्छी थी, इंटेंशन अच्छी को क्या करोगे, अच्छी इंटेंशन कर्म भी अच्छे करवाए। तभी उसने बोला शुभ कार्य करो पर जो देखने में भी शुभ हो। अब भाई शुभ कार्य तो तुम करना चाह रहे हो, कर्म तो देखने में सारा ही अशुभ है। ऐसे थोड़ी बात बनती है। ज्ञानी हो तुम तो तुम्हारे भाव भी अच्छे हों, उन भावों को प्रकट करने का कर्म भी अच्छा हो। ये भी तो बात है ना, कार्य भी तो अच्छा होना चाहिए। कई लोग भाव संभालते हैं, कर्म नहीं संभालते। कई लोग कर्म संभालते हैं, भाव नहीं संभालते। जबकि भाव और कर्म दोनों को संभालना पड़ता है। कर्म योग तब सिद्ध होता है। आपका भाव भी ठीक हो, आपका कर्म भी ठीक हो। मान लो कर्म आपने ठीक कर दिया, भाव अच्छा नहीं है, फल ठीक नहीं निकलेगा। भाव अच्छा है, कर्म गलत कर दिया, तब भी बात नहीं बनेगी। भावना के साथ कर्तव्य, कर्तव्य के साथ भावना, ये दोनों जुड़े हुए हैं आपस में। भावना का भी ध्यान रखो, कर्तव्य का भी ध्यान रखो, दोनों बातें। भाव बहुत अच्छा है, कर्म भी अच्छा रखो। मान लो आप किसी को आइडियल मानते हो, अपना भाव है आपका, लेकिन कर्म तो संभाल के करोगे ना। जाके उसको चिपट जाओ, जाके उसको प्यार करने लगो, तो कर्म तो देखने में गलत आएगा। उस समय भाव प्रकट करने का तरीका क्या हो? क्या आप उसको नमस्कार करेंगे, आप उसके लिए बुके ले जाएंगे, आप थैंकफुलनेस को शब्दों में बयान करेंगे। हो गया फर्क। एक माँ है, उसका बेटे के प्रति प्रेम है, अब प्रकट करने का तरीका फर्क है। उसको दूध भी पिलाएगी, गले भी लगाएगी, प्यार भी करेगी। अब माँ बोले बच्चे को, ले बेटा मैं तेरे लिए बुके लाई हूँ, फॉर्मेलिटी में आ जाए, वो भद्दा हो जाएगा।
हो जाएगा भद्दा के नहीं? फर्क होगा। भावना और कर्तव्य दोनों का ध्यान रखा जाएगा। भावना अच्छी है पर कर्म खराब हुआ तो लोग तो आपका कर्म ही देखेंगे, भाव तो कोई देख भी नहीं रहा, और परिणाम गलत निकलेंगे। ये बात ध्यान रखना। और मान लो कर्म आपका दुनिया देख रही है इसलिए आप अच्छा करो, फिर उससे परमात्मा नाराज है, भाव दोषी है, उसका भी परिणाम अच्छा नहीं। एक फैक्ट्री में काम करते करते मजदूर का हाथ कट गया, मालिक हर महीने तनख्वाह पहुंचाने चला जाए, लेकिन हुआ क्या, पता चला उसकी जवान बेटी पे नजर है उसकी, तो कर्तव्य अच्छा था, भावना दोषी थी ना। ऐसा नहीं होना चाहिए। तो प्रधानमंत्री ने क्या बोला? बोला हमारे राज्य में कंगाल लोग हैं, साधनहीन है, क्योंकि अगर आप उनको समृद्ध करना चाहते हो उनको साधन उपलब्ध कराओ। जो खेती करना चाहते हैं उनको हल दो, बैल दो, शिल्पकारों को साधन दो, जो बिजनेसमैन हैं, वाणिक लोग हैं, उन लोगों को लोन दे दो, उनके पास पैसा होगा, वो अपना व्यापार फैला पाएंगे। ऐसे ऐसे काम करो ना। बेकार लोगों को शासकीय काम दे दो, राज्य में नौकरी दो अपने, उनको कहीं ना कहीं कुछ काम करने पे लगा दो। जब लोग भूखों नहीं मरेंगे, जब लोगों के पास अपनी रोजी रोटी होगी, अपराध अपने आप खत्म हो जाएगा। क्योंकि बेकारी, बेरोजगारी ये अपराधों को मोटिवेट करती है। जब सबके पेट भरे होंगे, सबको सहज सब मिल रहा होगा, तो अपने आप ही अपराध घटेंगे ना। आप ऐसा कुछ काम करो। अब ये बात राजा को भी जच गई, ये बात सारे दरबारियों को भी जच गई। अब दाह करियो न त दबजी वेंदा, फेरो खाओ न त फुरजी वेंदा। कभी कभी सत्य के लिए आवाज उठानी पड़ती है, और जब एक आवाज उठाता है तो उसकी आवाज बहुतों को मदद कर जाती है। सबको लगा कि इसका व्यू ज्यादा अच्छा है, सबको लगा इसकी बात सही है। ज्ञानी चूकता नहीं है, अगर कहीं पर उसको सत्य के पक्ष में बोलने की जरूरत लगती है बोलता है। हाँ, उसके बाद कोई अपनाए ना अपनाए, टेंशन नहीं है, बेइज्जती नहीं है। लो मैंने तो सलाह दी, लोगों ने मानी नहीं, कोई बात नहीं है, कोई फर्क नहीं पड़ता माने ना माने। लेकिन जहां आवश्यकता होती है वो सत्य कहता ज़रूर है। हाँ, मर्यादित शब्दों में, अच्छे शब्दों में, किसी को अपमानित ना करते हुए, पर अपनी बात को कहता है। तुम बहुत बार सही को छिपा भी जाते हो, छोड़ परे मैंने क्या करना, मैं चार दिन आया हूँ, मैं क्यों बोलूं। अरे तुम्हारी बात अगर तुम तो चार दिन आए, पर चालीस दिन के लिए बात अच्छी हो जाएगी, चार सौ दिन के लिए अच्छी, हमेशा के लिए अच्छी हो जाएगी। <clears throat> कह देने में क्या हर्ज है, बात कर देने में क्या हर्ज है, कोई हर्जा नहीं। तो बात को जहां जरूरत हो प्रकट कर देना चाहिए, ज्यादा अच्छी बात है, कह देना चाहिए। तो सब लोग उसकी बात से एग्री हो गए। अब क्या हुआ, जब ऐसा सबको सुविधाएं दी गईं, फसल अच्छी होने लगी, शिल्पकारों ने अपनी कलाएं विकसित की, जो बिजनेस वाले थे उन्होंने दूर दूर देशों तक अपना बिजनेस फैला दिया, एक्सपेंड कर दिया। सारे राज्य में सुख समृद्धि आ गई। अब ना वहां बचे चोर, ना बचे डाकू, ना बचे हत्यारे। दोष खत्म हो गए, दुर्गुण नष्ट हो गए, समाज सारा निर्भय हो गया। अब देखो, हम लोगों ने सबको सुखी बनाना है, क्या करना पड़ेगा? सबको ज्ञान का सिद्धांत समझाना पड़ेगा। जब तक सबको ज्ञान का सिद्धांत नहीं समझाओगे, तुम्हारे यहाँ SATSANG का एटमॉस्फेयर भी हेल्दी नहीं होगा। कईयों के यहाँ तुम देखो SATSANG का एटमॉस्फेयर भी हेल्दी नहीं है। कई इधर उधर से आते हैं ना, जुड़े हुए हैं, कहीं कहीं बताते हैं आके, हमारे यहाँ तो निंदा चुगली खुली चलती है, फोन पे हम बातें करते हैं, ऐसा होता है। क्यों है ये कचरेबाजी? क्योंकि अंदर से लोग हेल्दी नहीं हैं, क्योंकि ज्ञान का सिद्धांत नहीं समझा है। उन्होंने वही सांसारिक स्वभाव यहाँ पाल लिए, यहाँ भी एक सांसारिक दायरा बना दिया। तो जैसे राजा ने काम किया, मेन चीज पर ढूंढा कि बेकारी बेगारी ये पापों का कारण है। ऐसे देखो अगर कोई भी पाप में पड़ा है, अच्छा किसी का कर्म समझ आता है, गलती पता चलती है, ये देखो ना कि उसको ज्ञान का सिद्धांत क्लियर नहीं है, उसको गलती के लिए मत डांटो, उसको ज्ञान का सिद्धांत समझाओ।
समझ जाएगा, नहीं करेगा। डांट के पनिश करके क्या करेंगे? अच्छा गलती की सज़ा दे दें, चलो। कई बार कई लोग कहते हैं क्राइस्ट को बोला पनिश मी, क्राइस्ट ने बोला punish me for every fault, आप सज़ा दो, सज़ा दो। सज़ा हम क्या दें, तेरा पछतावा ही तेरी सज़ा हो गई, उसको छोड़। अब मेन सिद्धांत समझ, तेरे को भूल कहाँ से हो रही है, तूने क्या नहीं समझा जो तू गलती कर रहा है, हम उसकी उसमें हेल्प करें। तो जब हम उसको साधन देंगे ज्ञान का, जब हम उसको समझ देंगे ज्ञान की, अपने आप ही सारा शासन ठीक हो जाएगा, पाप मुक्त हो जाएगा, अगला हो जाएगा। और उसकी वजह से अगर कोई चार लोग और परेशान होते हैं वो भी ठीक हो जाएगा। मेन बात तो ये है। ऐसे बुद्ध भगवान कहने लगे उसको, ऐसे उस राजा ने हत्या किए बिना प्रजा को सुख पहुंचाया, और भविष्य में भी ऐसे राजा होते रहेंगे जो अपनी जनता को अभय और अशोक करेंगे। अब कूटदंत कहने लगा, भगवान आपके ज्ञान से मेरा अज्ञान दूर हो गया, ज्ञान का दीपक जल उठा है, ज्ञान का गूढ़ रहस्य मुझे समझ में आ गया, मैं प्रकाशित हो गया हूं, मुझे समझ आ गया कि आपकी समझ से जीवन चलाना यही सर्वोत्तम यज्ञ है। अहिंसा के मार्ग पर चलना अहिंसक यज्ञ है। मनुष्य का मनुष्य के लिए प्रेम होना ये असली यज्ञ है। तो आप कृपा करके मुझे धम्म दीक्षा दें और उपासक बना के अपनी शरण में ले लें। भगवान बुद्ध ने उस पर कृपा की, समझा कि अब ये ज्ञान के हिसाब से चल रहा है, जान गए कि अब ये जाग उठा है। बहुत खुशी से उसको शरणागति दे दी। और ये बात जितने लोग साक्षी हुए या जो भी धर्म ग्रंथ शास्त्र किताबें बनी हुई हैं उनमें आती है कि बुद्ध भगवान के पास लोग आते तो थे क्रोध और घमंड से, लेकिन फिर उनकी प्रशंसा करते हुए, उनके धम्म को स्वीकारते हुए, उनकी शरणागति लेते हुए ही वापस जाते थे। वही बात कूटदंत के साथ हुई कि वो बुद्ध भगवान का भिक्षु बन गया, उपासक, गृहस्थी शिष्य बन गया, उपासक, उनको प्रणाम किया और बहुत खुशी से अपनी धारणाएं बदल के, दिल दिमाग खाली करके, जागृत होके, नई दिशा लेके, नई सोच लेके बुद्ध भगवान के पास से विदा हुआ और उसने संकल्प किया कि वो आजीवन यही सर्वोत्तम यज्ञ करेगा और सबको भी यही यज्ञ करने की प्रेरणा देगा।